नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप सब? हमें उम्मीद है कि आप लोग ठीक होंगे। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं 2020 Royal Enfield Classic 350 BS6 model के क्रोम एडिशन के बारे में। तो जो लोग क्रोम कलर पसंद करते हैं उनके लिए ये बाइक काफी खास होने वाली है, क्योंकि इस बाइक में आपको सिर्फ और सिर्फ क्रोम और स्टील का यूज देखने को मिल जाता है। तो जो लोग क्रोम लवर हैं उनके लिए ये बाइक काफी परफेक्ट होने वाली है। तो दोस्तों, वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिएगा, क्योंकि हम लोग आपके लिए ही वीडियो बनाते हैं ताकि आप लोग घर बैठे अपने ड्रीम बाइक को सेलेक्ट कर सकें और उसके बारे में फुल डिटेल में जान सकें। तो आज की इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं कि BS6 के अपडेट के बाद इसमें आपको क्या-क्या चेंजेस किए गए हैं और इसमें आपको क्या-क्या नए बदलाव किए गए हैं और इसके प्राइस में कितनी बढ़ोतरी की गई है, आपको फुल डिटेल में बताएंगे। एक बात और दोस्तों, ये क्रोम कलर आपको कैसा लगता है, जिसको क्रोम कलर पसंद है वो नीचे कमेंट करके जरूर बताइएगा, और जो क्रोम लवर नहीं है उनको ये बाइक कैसी लगी वो नीचे कमेंट करके जरूर बताइएगा, जिससे कि हमको ये पता चल सके कि ये जो रॉयल एनफील्ड ने नया कलर निकाला है आप लोग को कैसा लग रहा है। तो नमस्कार दोस्तों, स्वागत करता हूँ आपका अपने चैनल बीइंग Technozz में। अगर आपको वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगी तो प्लीज वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, शेयर कर दीजिएगा। अगर आपको कोई डाउट हो या फिर कोई क्वेश्चन करना चाहते हैं तो आप नीचे कमेंट कर सकते हैं, हम पूरी कोशिश करते हैं आपके कमेंट का रिप्लाई करने का। और ये कलर आपको कैसा लगा नीचे कमेंट करके जरूर बताइएगा। एक बात और दोस्तों आपको बता दें, इसका जो एक नया और कलर है जो कि स्टील्थ ब्लैक कलर, उसकी वीडियो मैंने पहले बना रखी है। अगर आपने वीडियो नहीं देखा है तो ऊपर आपको आई बटन में उसका लिंक मिल जाएगा, वहां से चाहेंगे तो उस वीडियो को देख सकते हैं। और अगर आप चैनल पर नए हो तो प्लीज चैनल सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा, जिससे कि आप आगे आने वीडियो को मिस ना कर सकें। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं और सबसे पहले बात कर लेते हैं इसके फ्रंट से। तो यहाँ पे आपको कोई चेंज देखने को नहीं मिलेगा। इसका जो फ्रंट सस्पेंशन मिलता है वही सेम आपको मिल जाता है, जो कि आपको मिलेगा टेलीस्कोपिक सस्पेंशन मिल जाता है, जिसमें आपको मिलेगा 35 एम एम का फॉर्क मिल जाता है और 130 एम एम का ट्रेवल मिल जाता है, जो कि आपको पहले भी काफी कंफर्ट देती थी, अभी भी आपको काफी कंफर्ट दे देती है। और वहीं इसका जो फ्रंट ब्रेक आपको मिलेगा वो मिल जाएगा 280 एम एम का डिस्क ब्रेक मिल जाता है विथ एबीएस सिस्टम के साथ। इसमें आपको डुअल चैन एबीएस मिलता है, इसलिए इसमें फ्रंट और रियर दोनों में एबीएस मिल जाता है, जो कि काफी अच्छी बात है। काफी अच्छी इसमें आपको सेफ्टी भी मिल जाती है। इसका जो फ्रंट टायर मिलेगा वो मिल जाएगा नब्बे नब्बे उन्नीस इंच का ट्यूब टायर मिलता है, क्योंकि इसका जो व्हील देख सकते हैं वो स्पॉक व्हील है। अगर आप इसका एलॉय व्हील लेते हैं तो उसका जो टायर मिलेगा ना वो आपको ट्यूबलेस टायर मिल जाता है, लेकिन आपको जो स्क्रीन दिख रही है वो स्पॉक व्हील है, इसलिए इसमें आपको ट्यूबलेस टायर नहीं मिलता है। अब बात कर लेते हैं इसके फ्रंट से, तो यहाँ पे आप देख सकते हैं इसका नेक्स्ट चेंजेस देखने को मिल जाता है, जो कि इसके हेडलैम्प में किया गया है। इसका जो हेडलैम्प मिलता है वो आपको सेम मिलता है, जो कि आपको मिलेगा साठ बाई पचपन वाट का एच फोर हाइलोजन बल्ब लाइट मिलता है, जो कि आपको नाइट में काफी अच्छी विजिबिलिटी दे देती है। इसका जो नेक्स्ट चेंजेस किया गया है वो भी इसके हेडलैम्प में किया गया है, जो कि किया गया आपको पता होगा जो बी एस फोर आता था ना उसका जो हेडलैम्प होता था, आप जैसे ही इग्निशन ऑन करते थे आपका फुल हेडलैम्प ऑन हो जाता था, लेकिन अब आपको बी एस सिक्स के अपडेट के बाद आप जैसे ही इग्निशन ऑन करेंगे, इसका जो सिर्फ और सिर्फ पार्किंग हेडलैम्प ऑन होगा, जब इसका हाई बीम आप करेंगे तब आपका फुल हेडलैम्प ऑन होता है, जिसकी वजह से आपको जो बैटरी होती है ना बाइक की, उसकी काफी अच्छी बचत हो जाती है। और वहीं यहाँ पे आप देख सकते हैं इसका जो फ्रंट मिडगार्ड मिलेगा ना, वो भी आपको क्रोम कलर में मिल जाता है। इसमें आपको ब्लैक एंड गोल्ड कलर में आपको काफी अच्छी फिनिश देखने को मिल जाता है, जो कि काफी अच्छा, काफी क्लासिक लुक दे देती है इस बाइक को। इसका जो साइड इंडिकेटर आपको मिलेगा वो आपको मिल जाएगा, बल्ब इंडिकेटर मिल जाता है। पीछे आपको इसमें क्रोम फिनिश मिल जाती है, क्योंकि इसके बॉडी में सिर्फ और सिर्फ स्टील और क्रोम की ग्राफिक्स देखने को मिल जाती है। क्योंकि आप देख सकते हैं इसका जो बॉडी देखने को मिलेगा ना, उसमें आपको सिर्फ और सिर्फ स्टील और क्रोम ही मिलेगा देखने को, जो कि काफी प्यारा लगता है देखने में, क्योंकि इसका नाम ही क्रोम एडिशन दिया गया है। और वहीं अब बात कर लेते हैं इसके लेफ्ट हैंडल बार के बारे में, तो इसमें आपको कोई चेंजेस देखने को नहीं मिलेगा। यहाँ पे आपको मिल जाएगा लो एंड हाई बीम का स्विच मिल जाता है, पास स्विच मिल जाएगा, इंडिकेटर स्विच मिल जाएगा, हॉर्न स्विच मिल जाता है। यहाँ पे आप देख सकते हैं इसका जो साइड मिरर मिलेगा वही सेम आपको मिल जाता है, जो कि रॉयल एनफील्ड का सेम क्लासिक लुक देने वाला क्या कहते हैं साइड मिरर मिलता है, जो कि आपको मिलेगा क्रोम फिनिश के साथ। वहीं अब बात कर लेते हैं इसके मीटर कंसोल के बारे में, तो इसका मीटर कंसोल जो मिलेगा वो आपको फुल एनालॉग मिलता है, इसमें आपको डिजिटल मीटर कंसोल नहीं मिलता है। यहाँ पे आपको मिल जाएगा एबीएस इंडिकेटर मिल जाता है, फ्यूल इंडिकेटर मिल जाता है, और साथ ही साथ जो BS6 के अपडेट के बाद इसमें आपको मीटर कंसोल में जो मेन चीज ऐड किया गया है, जो कि BS4 में आपको नहीं मिलता था, वो है ECU इंडिकेट इंडिकेटर, जो कि आपको BS4 में नहीं मिलता था, लेकिन अब आपको BS6 के अपडेट के बाद इसके आपको मीटर कंसोल में मिल जाता है, जो कि काफी अच्छा अपडेट किया गया रॉयल एनफील्ड की तरफ से। और वहीं अब बात कर लेते हैं इसके राइट हैंडल बार के बारे में, तो यहाँ पे आपको सेम मिल जाता है, इसमें आपको कोई चेंज देखने को नहीं मिलेगा। इंजन के स्विच मिल जाता है, सेल्फ स्टार्ट का स्विच मिल जाता है। तो दोस्तों ये था इसका मीटर कंसोल जो कि आपको बता दिया गया है। अब बात कर लेते हैं इसके फ्यूल टैंक के बारे में, तो इसका जो फ्यूल टैंक आप देख सकते हैं वो आपको फुल क्रोम में मिलता है, जो कि काफी प्यारा लगता है। अगर आप इसमें अपना फेस भी देखना चाहें ना, वो आप आराम से देख सकते हैं, क्योंकि इसका जो फ्यूल टैंक मिलेगा वो आपको क्रोम फिनिश के साथ मिल जाता है। बीच में आपको ब्लैक एंड गोल्ड कलर की फिनिश मिल जाती है, जो कि इस बाइक को और भी ज्यादा क्लासिक लुक दे देती है। इसका जो फ्यूल टैंक कैपेसिटी आपको मिलेगी वो आपको मिलेगा तेरह दशमलव फाइव लीटर का। और वहीं अब बात कर लेते हैं इसके सीटिंग पोजीशन के बारे में, तो यहाँ पे आप देख सकते हैं इसका जो राइडर सीट मिलता है ना, वो आपको पहले भी आपको काफी अच्छा कंफर्ट मिल जाती थी, अभी भी आपको काफी अच्छा कंफर्ट और काफी अच्छी कुशनिंग मिल जाती है देखने को। और वहीं अब बात करें तो इसके पिलियन राइडर के सीट के लिए, तो यहाँ पे आप देख सकते हैं पिलियन राइडर का सीट हटा दिया गया है। अगर आप चाहेंगे तो इसे लगा सकते हैं, लेकिन आप देख सकते हैं जो सिंगल सीट के साथ इसका लुक निकल के आता है ना, और भी ज्यादा एग्रेसिव और भी ज्यादा अट्रैक्टिव लगता है देखने में। और वहीं यहाँ पे आप देख सकते हैं इसका जो पीछे का मिडगार्ड दिया गया ना, उसमें भी आपको क्रोम फिनिश देखने को मिल जाती है, और साथ ही साथ बीच में आपको गोल्ड और ब्लैक कलर की फिनिश देखने को मिल जाती है। यहाँ पे आप देख सकते हैं गोल्ड कलर में रॉयल एनफील्ड लिखा हुआ मिल जाता है। और वहीं यहाँ पे आप देख सकते हैं फ्यूल टैंक के साइड में आपको रॉयल एनफील्ड लिखा हुआ मिल जाता है ब्लैक एंड गोल्ड कलर के फिनिश के साथ और ग्राफिक्स के साथ। और वहीं यहाँ पे आप देख सकते हैं वीडियो बनाते समय हम आपको क्लियर इसके फ्यूल टैंक में दिख सकते हैं, क्योंकि आप देख सकते हैं इसका जो फ्यूल टैंक दिया गया ना, एक मिरर की तरह लगता है, क्योंकि इसका जो फ्यूल टैंक की जो क्रोम दिया गया ना, काफी अच्छा दिया गया क्वालिटी इसकी। तो चलिए दोस्तों अब बात करें तो इस बाइक के इंजन के बारे में, तो इसका जो इंजन मिलेगा वो मिलेगा 346 सीसी का इंजन मिल जाता है, single cylinder four stroke air cooled engine मिल जाता है।
और वहीं इसका जो मैक्स पावर मिलेगा वो मिल जाएगा उन्नीस दशमलव वन बी का पावर मिल जाता है पाँच हज़ार दो सौ पचास आरपीएम के साथ। जो बी एस फोर का पावर आता था ना, उसकी अपेक्षा में zero point seven one P S का पावर बी एस सिक्स में ज़्यादा कर दिया गया है। तो अब आपको बी एस फोर की अपेक्षा में इसका जो परफॉर्मेंस मिलेगा ना, और भी ज़्यादा अच्छा मिलेगा। और वहीं इसका जो मैक्स टॉर्क मिलेगा वही सेम आपको मिल जाता है, जो कि मिलेगा ट्वेंटी एट न्यूटन मीटर का चार हज़ार आरपीएम के साथ। इसका जो बोर मिलेगा वो मिलेगा सत्तर एमएम का, स्टॉक जो मिलेगा वो मिल जाएगा नब्बे एमएम का। तो दोस्तों अब बात कर लेते हैं इसके अगले चेंजेस के बारे में, जो कि इसके इंजन को लेके ही किया गया है। पहले जो बी एस फोर आती थी बाइक, उसमें आपको फ्यूल सप्लाई सिस्टम कार्बोरेटर मिलता था, लेकिन अब आपको जो बी एस सिक्स आ रही है उसके बी एस सिक्स के अपडेट के बाद सारी बाइकों में से कार्बोरेटर हटा दिया गया है पूरी तरीके से। अब आपको सारी बाइकों में आपको फ्यूल इंजेक्टेड मिल जाता है, जिसकी वजह से आपको जो माइलेज मिलेगा ना आपको पहले की अपेक्षा में और भी ज्यादा अच्छा मिल जाता है। पहले आप मान के चलिए इसका जो माइलेज मिलता था आपको तीस से पैंतीस का मिलता था, लेकिन अब आपको आराम से माइलेज आपको पैंतीस से पैंतालीस का माइलेज आपको आराम से बाइक दे देती है, क्योंकि इसका जो फ्यूल सप्लाई सिस्टम एफ दिया गया है, इसकी वजह से इसका जो माइलेज मिलेगा ना आपको पहले से अच्छा मिलेगी। और वहीं अब बात कर लेते हैं इसके रियर से, तो यहाँ पे आपको कोई चेंज देखने को नहीं मिलेगा। यहाँ पे आप देख सकते हैं लेडी फुटरेस्ट मिल जाता है, पिलियन फुटरेस्ट मिल जाता है। इसका जो रियर सस्पेंशन मिलेगा वो मिल जाएगा twin gas charge shock absorber with five step adjustable preloaded suspension मिल जाता है, जिसमें आपको अस्सी एमएम का ट्रेवल मिल जाता है, जो कि आपको राइडिंग में काफी अच्छा कंफर्ट दे देती है। वहीं अब बात कर लेते हैं इसके रियर टायर के बारे में, तो यहाँ पे आप देख सकते हैं जो स्क्रीन पे दिख रही है वो है स्पॉक वाली व्हील। तो इसका जो टायर मिलेगा ना वो आपको मिल जाएगा एक सौ दस नब्बे अठारह इंच का ट्यूब टायर मिलता है। लेकिन आप इसका एलॉय व्हील वाला वेरिएंट लेते हैं तो उसमें आपको 120 80 18 इंच का ट्यूबलेस टायर मिल जाता है, जो कि काफी अच्छी बात है। और वहीं अब बात कर लेते हैं इसके रियर ब्रेक के बारे में, तो इसका जो रियर ब्रेक आपको मिलेगा वो आपको मिल जाएगा 240 एमएम का डिस्क ब्रेक मिल जाता है विथ एबीएस सिस्टम के साथ, क्योंकि इसमें आपको डुअल चेन एबीएस मिलती है, इसलिए इसमें फ्रंट और रियर दोनों में एबीएस मिल जाती है। इसकी वजह से इसका जो ब्रेकिंग क्वालिटी दी गई है ना वो आपको पहले से और भी ज्यादा अच्छी कर दी गई है। इसका जो टेल लाइट मिलेगा आप देख सकते हैं, टेल लाइट जो मिलेगी वही सेम आपको मिल जाएगी, जो कि आपको मिलेगी इक्कीस बाई फाइव वाट का बल्ब टेल लाइट मिलती है, इसमें कोई एलईडी टेल लाइट नहीं मिलती है। यहाँ पे आप देख सकते हैं अगर आप राइड करते हैं ना, यहाँ से जो लुक निकल के आता है ना काफी एग्रेसिव और काफी क्लासिक लुक लगता है देखने में, क्योंकि इसका जो क्रोम कलर दिया गया ना काफी प्यारा लगता है देखने में। जो लोग क्रोम लवर है ना उनको ये बाइक काफी पसंद आने वाली है। तो आपको ये कलर कैसा लगता है नीचे कमेंट करके जरूर बताइएगा। और वहीं अब बात कर लेते हैं इसके नेक्स्ट चेंजेस के बारे में, जो कि इसके एग्जॉस्ट को लेके किया गया है। एग्जॉस्ट को जो साउंड है मैंने वीडियो के स्टार्टिंग में ही सुना दिया गया। इसका जो एग्जॉस्ट में चेंजेस किया गया है, जो बी एस फोर का एग्जॉस्ट आता था ना उसकी अपेक्षा में जो बी एस सिक्स का एग्जॉस्ट आता है ना वो थोड़ा सा बड़ा कर दिया गया, जो कि काफी अच्छा लगता है देखने में और साथ ही साथ काफी अच्छा लुक भी दे देता है। साथ ही साथ इसका जो साउंड मिलता है ना वो आपको पहले से और भी ज्यादा अच्छा मिलता है। तो दोस्तों अब बात कर लेते हैं इसके नेक्स्ट चेंजेस के बारे में, जो कि इसके एग्जॉस्ट को ही लेके किया गया है। यहाँ पे आप देखेंगे इसका जो फ्रंट में एग्जॉस्ट का जो पाइप लगाया गया है, बीच में आप देखेंगे तो थोड़ा सा मोटा कर दिया गया है, जिसमें आपको कैटालिक कन्वर्टर लगाया गया है, जो कि आपको बी एस फोर में नहीं मिलता था। ये जो कैटालिक कन्वर्टर है वो इन्वायरमेंट के लिए काफी अच्छा माना जाता है। और वहीं अब बात करें तो इसके नेक्स्ट चेंजेस के बारे में, जो कि इसके प्राइस को लेके किया गया, जो कि काफी बड़ा अपडेट किया गया बी एस सिक्स के अपडेट के बाद। जो बी एस फोर आता था उसकी अपेक्षा में जो इसके बी एस सिक्स की प्राइस पड़ेगी वो आपको दस से पंद्रह हजार रुपए महँगा पड़ेगा। तो इसका जो एक्सशोरूम प्राइस है वाराणसी का वो निकल के आता है एक लाख इक्यासी हजार से एक लाख तिरासी हजार के बीच में इसका एक्सशोरूम प्राइस पड़ जाएगा। वहीं इसके कंप्लीट प्राइस की बात कर लें तो वो आपको पड़ जाएगा दो लाख चौदह हजार से दो लाख सत्तर हजार के बीच में इसका कंप्लीट प्राइस आपको पड़ जाएगी। तो दोस्तों ये थे कुछ चेंजेस जो कि बी एस सिक्स।
के अपडेट के बाद इस बाइक में किए गए थे। इसमें आपको लगभग सात से आठ नए चेंजेस किए गए थे जो कि मैंने वीडियो में बता दिए हैं। ये चेंजेस आपको कैसे लगे नीचे कमेंट करके जरूर बताइएगा और साथ ही साथ इसका जो क्रोम एडिशन है वो आपको कैसा लगा नीचे कमेंट करके जरूर बताइएगा। इसमें आपको एक नया और कलर आता है जो कि है स्टील्थ ब्लैक कलर, उसकी वीडियो मैंने पहले बना रखी है। अगर आपने वीडियो नहीं देखा है तो ऊपर आपको आई बटन में उसकी लिंक मिल जाएगा, वहां से आएंगे तो उस वीडियो को देख सकते हैं। ये दोनों कलर आपको कैसे लगे जो कि रॉयल एनफील्ड ने नए कलर लॉन्च किए गए, इन दोनों कलर में से आपको कौन सा कलर ज्यादा अच्छा लगा नीचे कमेंट करके जरूर बताइएगा। अगर आपको कोई डाउट हो या फिर कोई क्वेश्चन करना चाहते हैं वीडियो से रिलेटेड या फिर इस बाइक से रिलेटेड, आप नीचे कमेंट कर सकते हैं। हम पूरी कोशिश करते हैं आपके कमेंट का रिप्लाई करने का। अगर आपको वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगी तो प्लीज वीडियो को लाइक कर दिएगा, शेयर कर दिएगा। अगर आप चैनल पर नए हो तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। साथ ही साथ बगल में पड़े बेल आइकन दे दीजिएगा जिससे कि आप आगे इन वीडियो को मिस न कर सकें। तो चलिए दोस्तों, मिलते हैं अगले वीडियो में कुछ नए बाइक के साथ, कुछ नए अपडेट के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।